कुलू जिला में देवी देवताओं ने भविश्यवानी की थी कि साथ दिनों के भीतर बारिश वा बर्फ बारी होगी जिससे फसले अच्छी होगी वहीं इस भविश्यवानी के चलते कुलू में बारिश हुई है कुलू घाती में बागवानों की सेव और अन्य फलदार फसल के लिए चिलिंग हवर्स पुरे होने से अच्छी फसल की उमीद जगी है कुलू जिला के निचले क्षेतरों में करीब एक माहा बाद जमा जम बारिश होने से किसानों बागवानों वा आमजनता को बड़ी राहत मिली है उंचे क्षेत्रों में ताजा बर्फबारी होने से प्राकृतिक जलस्त्रोतों को संजीवनी मिली है उंची पहाडियों पर ताजा बर्फबारी वा निचले क्षेत्रों में जमा जम बारिश से तापमान में हलकी गिरावट दर्ज की गई है वहीं लोगों को बीते दिनों से हुई हलकी गर्मी से भी राहत मिली है कुलूजिला में बारिश और बर्फ बारी के बाद किसानों बागवानों के साथ परियतन कारोबारियों में भी खुशी की लहर है सब के लिए ठीक रही है बहुत अरसे से बारिश नहीं हुई थी अब जो बारिश हुई है उससे एक तो मौसम अच्छा हो गया है कुछ गर्मी बहुत बढ़ गई थी अब उससे भी राहत है और किसानों बागवानों के लिए भी ये बहुत अच्छी बारिश हुई है इसके साथ कुछ ना कुछ बिमारियों सुखे से भी राहत मिलेगी लोगों को स्थानी बागवान सतीश कातियान ने बताया कि मौसम ने शनिवार सुभा से करवट बदली है उन्होंने कहा कि उपरी क्षेत्रों में ताजा बर्फ बारी हुई है और निचलेक शेत्रों में बारिश किसानों बागवानों की फसलों के लिए संजीवनी बनकर बर्फी है स्थानी किसान उत्तमराम ने बताया कि कुलू जिला में लंबे समय के बाद हुई बारिश वा बर्फ बारी किसानों बागवानों की फसलों के लिए संजीवनी साबित होगी उन्होंने कहा कि इस बारिश से सभी लोगों को फाइदा होगा उन्होंने कहा कि बारिश होने के बाद धूल मिट्टी से भी निजात मिलेगी सिटी चैनल के लिए कुलू से दिलीब ठाकुर की रिपोर्ट